जब तक करोना वाइरस एक मर्स था जैसा ही हिंदुस्तान आ गया करोना को बीजेपी वालों ने कलमा पढ़ा के मुसल्मान बना दिया ये बीमारी से लड़ने के लिए एक प्लाटफॉर्म पर आ चुका था सारे लोग न्यूटरल अंदाज से अपनी अपनी तरहा से करोना से फैट कर रहे थे पिर करोना से जादा डेंजर जो हमारे इंडिया केंदर इसलामो फोबिया जो है वो वाइरस इसको गैप्शारल लिग मिनिस्टर ने इसको इगडूर कर दिया उसको जो हैना बिलकुल इग्नोर करते हैं उसको इन्होंने तैयारी ट्रम्प की तैयारी की अब सवाल ये भी होता ट्रम्प की तैयारी के बाद दो लाग पचास जार लोग यूएस में मरने का ख़शा रख रहे तो ये लोग तबलीग जमात पैलेगेशन लगाने से पहले हम ये कहते हैं कि ये जो बीजेपी के टटू है ये गोधी मीडिया हम कह रहे हैं कि फेबरी में जब ट्रम्प इंडिया को आया वो ये बीमारी को लेकर आया जिससे ये बात बताई जा रही है कि मुल्क में इस वक्त कई बड़ी बड़े इस्तिमात और भी जारी थे सिर्फ टबलीज जमात की जो से मरकत पर ही लोग जारी नहीं थे बरके हर जगे जारी थे मैं कहता हूँ कि वहाँ पर दो से तीन हजार लोग थे तालिव जाओ तालिव जाओ परिगाम में सारे मुल्क में अगर उसकी तादात को जड़ा जाए तो लाग तो ल Rangers जमा होगे उनकी तेदात एतनी बड़ी रहने के बावज़द वहाँ कोई म्सल्मानों की खास चाप नहीं है मुसल्मानों की कोई बड़ी ठेदाद नहीं है मगर उसके बावजूद सिर्फ मुसल्मानों से मुतालका इस बात को उच्छालना ये सिर्फ ये जहनी फिरका परस्ती जाहर करती है मैं इलक्टरानिक मीडिया जो नेशनल इंटरनेशनल वल पे हैं मैं उसे कहना चाहूँगा कि संजीत की से गोर कीजिए जिम्मेदारी से बात कीजिए आदाब नाजरीन मैं जिशान रजबी नाजरीन पूरी दुनिया पे 2019 डिसंबर से करोना वाइरस का खत्रा लाहक मनला रहा था बिला आखिर वो हिंदुस्तान में भी दाखिल हो गया किन वज़ुहा से दाखिल हुआ क्या वो हकुमत की नाकामी थी या फिर किसी की जाने बोची साज़िश इसका तो पता किसी को भी नहीं है अब तक लेकिन अच्छानक ही हिंदुस्तान में इसी महा यानके 2020 के तीसरे महने में लॉक्डाउन का ऐलान कर दिया गया उसके बाद से मुस्सिल लॉक्डाउन का सिलसला जारी है और इस दौरान करोना वाइरिस का खत्रा कम होने फिर बढ़ने फिर कम होने के खबरें आते रहें आज हाला दिये हैं कि पूरे हिंदुस्तान में 1600 केसेज दर्ज कर दिये गया है इनी दौरान एक ऐसी खबर अवाम में गश्ट करने लगी कि दिल्ली में एक इस्तिमा हुआ कई लोगों को मैं जहां तक समझता हूँ इसके तारीख तक भी पता नहीं है जो फेस्बुक वाटसअप पर बेतुका कमेंट कर रहे हैं इस बारे में कई लोगों को इसके हकायत से भी नावाकिफ है फिर भी अपने जो जजबात है जो किस कलर के हैं पता नहीं उसकी वजाहत कर रहे है हम यहां पर हमाई साथ जमेत अलमा के खदावार खायदीन हाफिज लईक कान साथ मौजूद है जो हमाई साथ अपने जो एक्सपिरियंस से अपने ख्यालात है उनके तज्यूरबात हमाई साथ शेयर करेंगे कि क्या हुआ था मरकज में देहली मरकज में क्या हुआ था और क्यों आज इसको टार्गेट बना जा रहा है और क्या इसमें गल्ती किस की है हमारे हाफिज लेक साब का हमारे मुक्तसर सी गुफटगों में खैर मुक्दम करते हैं असलाम अलेकुश्यूरब हमारे सबसे पहला कुश्शन देहली मरकज क्या है और यहां पर किस किसम के एक्टिविटीज किये जाते हैं बिसमिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम मरकज निजाम الدین मरकज हजरत निजाम الدین जो है जहां पर एक अरसे से उसकी अपनी एक तारीख है वहां पर तबलीग का काम होता है जमाते आती जाती है ना सिर्फ हिंदुस्तान बलके दुनिया भर से वहां पर जमाते आती है और वहीं से जमाते बनकर निकलती है और उनका कोई गेर सियासी काम मुकमल मझहभी काम है कोई और गेर गेर सियासी है इसी तरह तबलीग जमात के लोग कोई सियसी काम में पहली बात मुदाखिलत नहीं करते इन्वाल नहीं होते दूसरी बात यह है कि वहाँ पर खालिस अल्ला और उसके रसुल की बात की जाती है आज जो हवा खड़ा की जा रही है तबलीग जमात के उन्वान से मैं यह कहना चाहूंगा कि जिस दिन 22 मार्च को लाक डाउन पहले एक दिन जन्ता करफी हुई उसके बाद लाक डाउन का ऐलान हुआ 31 मार्च फिर उसके बाद बढ़ाते हुए 14 अपरियल तक तो बहरे हाल 23 तारीख को ही दूसरे ही दिन मरकस के जम्मेदारों ने डीम को और वहां के लोगों को दर्खास दी कि हमारे पास इतनी लोग है और इतनी हमारे पास बसे हैं उनका बसों का गाड़ियों का यह नंबर है आप इनको इनके मकामत तक पहुंचाने की अजाज़त दीजी तो इसमें तो मरकस की कोई गलती नहीं और फिर जमातों के काम की पूरी इंटिलिजिस रिपोर्ट उनके पास रहती कभी उनकी तरफ से कोई गेर खानुनी और गेर आईनी कभी कोई अमल हुआ ही नहीं अभी जो मीडिया में और दिगर जरायों से बात गश्ट कर रही हैं खुद निजामाबाद में भी कई लोग सरकारी आकड़े यही कह रहे हैं कि देहली मरकस में एक इस्तेमाँ अमल में आया गया था जो गालिबन तेरा से पंदरा मार्च के दर्मियान था और उसके में कोई इंफेक्टेंट पर परसन शामिल हुआ और उसके बाद से पुरे हिंदुस्तान में वाइरस फैल गा इसको आप किस तरह से जाहिर करेंगे देखिए ये करोना वाइरस से पूरी दुन्या जूंज रही है सिर्फ हिंदुस्तानी नी पहले चाइना में आया बेशमार हलाकते हुई बेशमार लोगों की मौत वाकी हुई इटैले में हुई खुद अमरीका में हुई लेकिन करोना जब तक करोना वाइरस एक मरस था जैसा ही हिंदुस्तान आ गया करोना को बीजेपे वालों ने कलमा पढ़ा के मुसल्मान बना दिया करोना वाइरस यहां पर आके मुसल्मान बन गया दूसरे मुलकों में थे तक वो करोना था यहां आके मुसल्मान हो गया मेरा सवाल यह है मैं आपको यह पूछना चाहरू हूँ कि वहां पर 1403,000 लोग थे दिल्ली वगवोट के चेर्में अमान उतल्ला खान ने भी दर्खास दी थी कि इनको जाने का बंदोबस कीजिए और इनको इजाज़त दीजिए एक बात दूसरी बात यह है कि अगर पूरे वहां पर एकटर उनीक उनीकी वज़े से पूरे मुलक में करोना वाइरस फैल रहा है ऐसी बात पहलाई जा रही है यह मुनज़म साजिश के तहट हिंदुस्तान की मीडिया जो जबरदस्ती इनके उपर थोपना चाह रही है तो मैं वो मीडिया वालों से यह पूछना चाहूंगा जो तबलीगी जमात के उपर खासकर टार्गेट करके उनको कोई काम नहीं है आद यह उनको बदनाम करने के लिए उनके उपर लगा रहे हैं तोप रहे हैं कि यह तबलीगी जमात की वज़े से करोना वाइरस फैर रहा है बलके बाद लोगों में तो ऐसी भी गटिया वाहियत खिसम के बयान आता है जिसको जो के नाकाबिले बयान है मैं यह पूछना चाहता हूँ कि आनन्द विहार स्टेशन के बस्टान के उपर हजारों लोग सड़कों पर आए फिर आसाम डिटेंशन कैम्प में लाखों लोग खड़े हुए है उनकी वज़े से वाइरस नहीं पहला और यह लोग जो के एक मुनज़म जमात है इन लोगों ने जबके जितने लोग उनके पास थी अचानक लागडाउन का एलान होने की वज़े से उनको वापस करने उनको वक्त नहीं मिला अपने वापसी का घर अपने अपने मकानों को जाने का उसकी दर्खास इलागे पॉलिस टेशन में सेचे को दी गई और यहां तक के दो तीन बार याद दिहानी की गए इनके जाने का नजम कीजिए और कोई पासेज बना कर दीजिए जब मीडिया में बात पहलने लगी तो जमात वालों ने अपनी दीवी दर्खास का एकनालेजमेंट भी लिया कितनी मरतबा उन्हों ने वो दर्खास दी 29 तारीख तक वो मसलसल पॉलिस से रुजू होते रहे हैं यहां पर इतनी अफराद रुके वे जिनका उनके पस डाटा था सब लोगों को उनों ने उनके घरों तक वापस लोटने के लिए पासेस पूछे इसमें तबलीग जमात की क्या गलती है मरकज निजाम अद्दीन के उपर इल्जाम लगा कर यहां पर बीजे पी करोना को मसल्मान बना रहे हैं मजभी रंग देने की कोशिश कर रही है मैं यह पूछना चाहूंगा दुनिया भर में जो लोग करोना वाइरस से मतासिर है क्या वहां पर पूरे मसल्मान थे और जो हिंदुस्तान में भी जितनी की तेदाद है मतासिरीन की या जिनकी मौत हुई उनकी उनकी जितनी मतासिरीन है या जितनों की मौत हुई क्या तमाम तबलिगी है या मसल्मान है मर्स को इन मर्स की हैसे से देखना चाहिए उसको मजभी रंग देना ये इन्तिहाई मतलब बुरी बात है मतलब ये बताकर कि गौर्णूमेंट वाज़ रहे नहीं था तमाम मजभी मनादिर दरगा, मस्जिद, गुरुदवारे घिरजागर हर जगा पर अवाम की तेदाद मौजूद थी वाज़ रहे कि सोला सो मेश सिर्फ सो अफराद ऐसे हैं पुरे दुनिया के पुरे हिंदूस्तान के जिन्हें ने ये दिल्ली इस्तेमा अटेंड किया है वाज़ है कि कई लोगोंने इस दौरान मेटरों में भी सफर किया दिगर मुकामात पर भी सफर किया अभी जो लोग कॉरेंटैन में है जो दिल्ली मरकश से रिस्क्यू किया गया है उनके भी करोना पाजिटिव होने के अभी तक भी कोई रिपोर्ट नहीं आए है लेकिन इसके बावजूद भी हकूमत और मीडिया में इतना बड़ा प्रोपोगंडा हो रहा है इसके बारे में बाहसित है आप भी इस जमाज से वाबस्ता है आप क्या बताना चाहेंगे कि मीडिया और हकूमत की जानिब से बाजबता हूमत की कई नुमाइंदों ने मरकजी नुमाइंदों ने भी इस बारे में अपने इजहार खया है मैं यह कहूंगा कि मरकज के जो जम्मेदारान हैं उनका ये दिवालियपन की अलामत है कि इसको मसल्मानों से जोड कर जो माहूं खराब कर रहे हैं एक बात दूसरी बात यह है कि मर्कज के जो लोग अगर एंके आप लोग जमात वालों के ओपर ये फैयार कीबात कर रहे है तो मैं मौणा अर्शद मदनी साहब सदर जम्यति माहिन द्रामद बरकातू हमالालया की मे दोहराते हुए कहुँगा कि अगर इन लोगों के ओपर ये फयार होता है तो मरकजी हकोमत पर भी और रियासती हकोमत पर भी ये फयार होना चाहिए और जमात वालों के ओपर किसी भी तरीकी के लापरवाही गफलत का इल्जाम नहीं लगाया जा सकता उनके पास सुबूत है क चुँके इनके पास कई लोग इन्हों ने जो अचानक लागडाउन का ऐलान किया लोगों ने देखा मीडिया में बहुत कम बता रहे हैं लेकिन हैं अकीकत कि बेश्मार मजदूर जिनको काम नहीं मिला पैदल रास्ता सफर तैय करके दूर दूर तक जा रहे हैं ये वजीर आजम जो अचानक लागडाउन किये हैं उनकी ये कहा जा सकता है कि अचानक जो बे नजम हो गया बे तर्टीब हो गया पुरा लागडाउन में जितने लोग जहांपर फसे वे थे उनको यहीं कहा गया कि जहां हैं वहीं रहे एक दो दिन का वक्त देकर इनको सबको अपनी जगा पर रवाना किया जाता तो शायद इन अवबत नहीं आती और चुंके मैं आप से यह कहूंगा कि अब यहां पर इससे पहले जब से मरकज में BGP हकुमत आई यह रोजा ना कोई ना कई इस्यू है लगा हुआ है ही आप अखबारात में मीडिया में आता है लेकिन यह इस बार उनको कोई उन्वानी नहीं मिल रहा था अपनी नाकामी नाएहली को छुपाने के लिए उन्होंने यह इल्जाम मरकज निजाम الدین को पर और तबलीग जमात के उपर लगा दिया और देखते ही देखते कुछ नफरत फैलाने वालों ने मतालबा भी शुरू कर दिया कि तबलीग जमात के उपर बैंड किया जाए इससे पहले कई बार ऐसा मतालबा आया लेकिन इनके उपर बाइंड इसलिए नहीं किया जा सकता क्योंके ये कोई गहर खानूनी गहर आईनी काम नहीं करते और मैं अपनी तरफ से ये कहना चाहूंगा क्योंके मैं ही नहीं बलके मौना साथ साथ का भी एक आइडियो आया है कि जितने लोग वहां पर गए थे या जो आकर जिन जिन से मिले है वो इहतियातन जाकर अपना टेस्ट करा ले जिल इनतिजामिया का हर एक को तावन करने के लिए उन्होंनों दर्खास की मैं आपको निजामबाद की एक बात कहना चाहूंगा जो अब्दलमजीब सहब इस वक्त जिनको पॉजिटिव आया तो वो खुद से जाकर दवाखने में वो अपनी जांच कराए है उनको कोई पकड़कर नहीं लेकर गए उसके बात से निजामबाद में दूसरों के ओपर उनको खच्चा लोगों को जाहिर होता रहा अगर उनके अंदर ये चीज़ होती कि उसको छुपाना चाहते तो वो खुद से जाकर फिर उसकी बात वो बात को नहीं पहलाते वो खुद से गए और अपने इलाज के लिए वो लोग रुजु हुए और मेरी बात जो लोग यहां पर सरकारी दवाखने में हैं दो लोगों से मेरी बात हुई उसमें से एक साहब ने कहा कि अगर हमारी वज़े से दूसरों को नुकसान होता है तो हम गुली खाने के लिए भी तयार है एक साहब ने मुझे फोन पर ये कहा कि हमको मार दीजिए कोई खमनी हमारी तरफ से दूसरों को नुकसान नहीं होना चाहिए लेकिन जितने लोग जा रहे हैं उनको मजभग के नाम पर बदराम करने के कोशिश ना की जाए वाज़ रहे कि मुसल्मानों की तारीष का एक सिया जुमा खुज़ जुका थी मुसल्मानों की तारीष की तारीष रही कि वो लोगों मुसल्मानों ने तलवारों की चाहों में भी जान देते हुए नमाजे अदा करी हैं लेकिन गुश्ता जुमा करोना वाइरस के खत्रे से खुद को और पूरी दुनिया को पुरे मुल्क को बचाने के लिए जुमा की खुर्बानी दी गई है उस खुर्बानी के बावजूद भी इस तरह से किसी मीडिया या फिर किसी ये हुकुमत की जानिव से इस तरह का संगीन इलजाम लगाना नाखाबले बरदाश है और इस मामले को पूरी नाकामी छुपाने के लिए मजभी रंग दिया जाना और मजभ के नाम पे फिर से सियासत का शुरू होना ये काफी शर्मनाक वाकिया हैं ये काफी शर्मनाक जुमले भी आजकल सोशल मीडिया पर इस्तेमाल किये जा रहे हैं जिस से खुसूसी आज पूरी दुनिया में कोरोना का राज है और बड़े बड़े सुपर ताकतें भी अपने आपको मरूब जाहर कर रही हैं और यकीना मरूब हैं और अपने आपको बहुत ताकतवर जाहर करने वाले और अपनी साइंस पर अपने एल्म पर और अपनी मालूमात पर घमन करने वाले लोग भी आज घबराए हुए और परेशान है ऐसे वक्त में एक अजीब माहूल बना हुआ है कि ये कुरोना जो है सिर्फ मुसल्मानों के पास फैल रहा है या मुसल्मानों के दर्मियान ज्यादा है मैं ये कहना चाहता हूँ कि मर्ज ये शिरू हुआ चैना में और चैना में क्या मजजी थी क्या मजभी माहूल था क्या मुसल्मान थे वहां ऐसा कुछ भी नहीं है एक कम्यनिस्ट पार्टी की हकूमत कम्यनिस्ट ख्यालात के लोग और वहां ये मर्ज शिरू हुआ है वहां कहां मुसल्मान थे और फिर वहां से पूरी दुनिया में फैला आज सूपर पावर अमरीका जहां दो लाक लोग मतासिर हैं ऐसी इतलात हैं तो इतने बड़े मुलक में कहाँ मुसल्मानों की वहां अकसरिया थे या किस मस्जिद में या किस मुसल्मानों के किसी से लोग़ बाहर आये ऐसा कुछ भी नहीं है और सिर्फ और सिर्फ महां क्रिस्टैनिटी ज्यादा है और उसके बावजद وہ مرض وہاں پھیل گیا اور ہندوستان سے کئی گنا زیادہ تعداد وہاں ہونے کے باوجود کسی کو اتنی حمت نہیں ہے کہ اس مذہب کے ماننے والوں پر کوئی الزام تراشی کریں یا ان کے خلاف ایک لفظ بول سکیں اور بس لے دے کے اس وقت اتنی تنگ ذہنی لوگوں میں آ گئی ہے خاص طور پر ہمارا نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا خاص طور پر یہ پرنٹ میڈیا یا الیکٹرانک میڈیا یہ جو پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے اس وقت مسئلے کو اچھال کر لے دے کر ایک خالص ایک مذہب کی طرف اور ایک طبقے کی طرف جو ہے مائل کر رہا ہے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں اٹیلی میں کون سا مذہب ہے اسپین میں کون سا مذہب ہے یہ وہ ممالک ہیں جو ٹاپ فائی میں آ رہے ہیں آج کرونا وائرس میں ٹاپ فائی ممالک میں ان کی تعداد اتنی بڑی رہنے کے باوجود وہاں کوئی مسلمانوں کی خاص چھاپ نہیں ہے مسلمانوں کی کوئی بڑی تعداد نہیں ہے مگر اس کے باوجود صرف مسلمانوں سے متعلقہ اس بات کو اچھالنا یا صرف یہ ذہنی فرقہ پرستی ظاہر کرتی ہے میں الیکٹرانک میڈیا جو نیشنل انٹرنیشنل ایول پہ ہیں میں ان سے کہنا چاہوں گا کہ سنجید کی سے غور کیجئے ذمہ داری سے بات کیجئے آپ اتنے ذمہ دار ہیں اور اتنی چھوٹی بات میں اتنا لڑکھڑا جاتے ہیں آپ تاجب ہے اور پھر کرونا ویرس سے بچنے کے لیے جو باتیں بتائی گئی وہ یہ ہے کہ بیس سیکنڈ ہاتھ دھویا جائے اور بیس سیکنڈ ہاتھ دھویا جائے ناک میں پانی چڑھایا جائے آپ کا چہرہ دھویا جائے اور یہ ساری چیزیں اور اتنی چیزیں پاوندی کی جو بتائی گئی ہیں میں یہ کہتا ہوں کہ ایک مسلمان جب ہندو مسلم کی بات چلی ہے تو میں بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ ایک مسلمان پانچ وقت نماز پڑھتا ہے اور پانچ وقت نماز پڑھتے ہوئے یہ پانچ بار وضو کرتا ہے بلکہ کبھی قرآن کی تلاوت کے لیے بھی وضو کرتا ہے تو اس طرح پانچ سات بار جو آدمی وضو کرتا ہے بیس سیکنڈ آپ ہاتھ دھونے کی بات کرتے ہیں اس سے زیادہ ہاتھ دھوتا ہے اور ناک میں پانی چڑھانے کی بات کرتے ہیں آج تک کسی نے ناک میں پانی چڑھانے کا حکم نہیں دیا مگر ہمارے رسول رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا ہے کہ وضو کرتے وقت ناک میں پانی چڑھاؤ دن میں جو آدمی پانچ مرتبہ ناک میں پانی چڑھائے اور بیس سیکنڈ سے زیادہ ہاتھ دھوئے وہ شخص اگر جمع ہوتا ہے تو اس میں اس مرض کو پھیلانے کی قیفیت کہاں برقرار رہتی ہے اس کے پاس یہ مرض تو خود بخود دھل جاتا ہے اور دور ہو جاتا ہے اور ان ساری احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنے والا ہر حالت میں وہ نماز پڑھنے والا ہے اور نماز پڑھنے والوں پر اتنی بدنامیاں اچھالنا اور اس قسم کی چھوٹی ذہنیت کا اظہار کرنا یہ انتہائی تکلیف دے میں خاص طور پر مسلمانوں نے اس بات کو پہلی مرتبہ زندگی میں پرداشت کیا ہے کہ جمعہ ان سے چھوٹ گئی اور جمعہ چھوڑ کر انہوں نے اپنے گھروں میں زہر ادا کی اتنی بڑی قربانی دی ملک کے لیے ملک کے رہنے والوں کے لیے اور ملک کے رہنے والوں کی حفاظت کے لیے تاکہ کہیں کوئی مسلمان اپنی اس وجہ سے اس عبادت کی وجہ سے بدنام نہ ہو اسلام بدنام نہ ہو اسی لیے اتنی بڑی قربانی دیا اور اتنی بڑی قربانی کے بعد آج یہ ہم پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کی وجہ سے یہ مرض پھیل رہا ہے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ پورے ہندوستان میں جتنے مریض سامنے آئے ہیں ان کی تعداد دیکھی اس میں کس کی تعداد زیادہ ہے کیوں مرض کو بھی ہندو مسلم میں تقسیم کر رہے ہیں چینہ میں جب مسلم نہیں امریکہ میں بڑی تعداد غیروں کی ہے یعنی دوسرے مذہب کی اسپین میں دوسری ہے اور اٹیلی میں دوسرے مذہب کے ماننے والے زیادہ ہیں تو پھر کیوں ایک خاص طبقے کو ایک مذہب کے لوگوں کے ساتھ یہ چیز منسلک کرنا اور ان پر تھوپ کر انہیں بدنام کرنا یہ انتہائی چھوٹی ذہنیت کی بات ہے کھلے ذہن سے بات کیا جائے مسلمان پاکی کو پسند کرتا ہے اور پاکی کی وضع سے امراض قریب نہیں آتے رسول پرافیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ پاکی آدھا ایمان ہے پاکی اختیار کرو اور پاکی کا یہ طریقہ بتایا کہ دن میں پانچ بار پانچوں نمازوں کے لئے وضو کیا جاتا ہے اور باغصول رکھتے ہیں اور حد یہ ہے کہ آپ انسانی ضرورت کے لئے پہشاب کے لئے جاتے ہیں تو وہاں بھی اپنے آزا کو دھو کر پاکی اختیار کرتے ہیں اتنی اختیار کا مکم دیا گیا ایسی پاکی کیا کسی مذہب میں ہے جب دوسروں کے پاس یہ ساری چیزیں نہیں ہیں تو پھر ایک خاص پاک رہنے والے اور صاف رہنے والے طبقے کو بدنام کرنا یہ انتہائی گریہوی ذہنیت ہے میں تمام ہی سنجیدہ اور سیکلر اور صاف ذہنیت لوگوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اس قسم کے یہ بدنام کرنے والے اور بیماری کو بھی مذہب میں باٹنے والوں کے خلاف اپنے اظہار رائے کرنا چاہیے اور ان کے خلاف اپنا اظہار خیال ہونا چاہیے تاکہ اس قسم کے لوگ آئندہ مرض کو بھی بیماریوں کو بھی مذہب کی بنیار پر تخصیم کرنے کی کوشش نہ کریں ناظرین ملک میں آج کرونا سے بڑھ کر بھی ایک مسئلہ بن چکا ہے پیدا ہو چکا ہے یا پھر چند ذہنوں نے اس کو پیدا کیا ہے جہاں پر لوگ ڈاؤن کے بعد ملک میں ایک جہتی کا مظاہرہ ہو رہا تھا وہیں پر چند دن خبل ایک نیوز آئی کہ دہلی تبلغی جماعت کے مرکز میں ایک استعمال ہونے کے بعد سے وہاں سے پورے ہندوستان میں کرونا وائرس سپلیٹ ہوا یہ نیوز کتنی تصدیق ہے یا پھر نہیں ہے وہ بات الگ ہے لیکن حکومت جہاں پر سولہ سو افراد کی ایڈنٹیٹی چھپا رہی ہے یہ کرونا پیشنٹ ہے وہیں پر صرف یہ ایڈنٹیفائی کیا جا رہا ہے کہ یہ دہلی مرکز سے پھائل آ گیا ہم نے اس سے خبل بھی ہمارے جمعیت العلماء کے صدر حافظ لہی خان صاحب سے بات کرتے ہوئے اس سے وضاحت حاصل کی ہمارے ساتھ نظام آباد کے یوت آئیکون وہ ٹی آر اس خائد سناولہ صاحب موجود ہیں جو کئی مسائل پر اپنی کامیاب نمائندگی کرتے ہوئے حل کیے ہیں اور بازر یہ سوشل میڈیا وہ ہندوستان کے ماہر وہ باشور افراد سے ٹیش میں رہتے ہیں ہم ان سے جانتے ہیں جاننا چاہیں گے کہ اس مسئلے کو آپ کس طرح ایکسپلین کریں گے وہاں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمين الصلاة والسلام وعلى رسول کریم جیسا ہمارے دیشان بھائی نے پہلے ہی پوائنٹ میں ساری میرا جو جوڑ تھا یعنی میں جو بولنا چاہ رہا تھا وہ انہوں نے اپنے ہی پوائنٹ ان کے ہی سوال میں انہوں نے ساری جواب لکھ دیئے یا بول دیئے انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو بیماری ہے کہ ایک مذہب یا ایک مسلک یا ایک کاسٹ یا ایک کریڈ جس کو ہم کہتے ہیں اس کے لئے نہیں آئی تھی یہ بیماری جو ہے کسی کو بھی ہو سکتی تھی کہیں پہ بھی ہو سکتی تھی اب جب ہمارا سارا ملک یہ بیماری سے لڑنے کے لئے ایک پلیٹ فارم پر آ چکا تھا سارے لوگ نیوٹرل انداز سے اپنا اپنی اپنی طرح سے کرونا سے فائٹ کر رہے تھے پھر کرونا سے زیادہ دینجر جو ہمارے انڈیا کے اندر اسلاموفوبیا جو ہے وہ وائرس اس کو کیپچر کر لیا یا پھر اس کو اوورٹیک کر لیا ہاں اب ہم پہلے کرونا پر آتے ہیں پھر اس کے بعد اسلاموفوبیا پر آتے ہیں کرونا کا جو مسئلہ تھا کہ میں ان لوگوں سے یہ سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا کرونا صرف اور صرف ایک کمیونٹی کو آنے والا تھا یا پھر ایک کاسٹ کو آنے والا تھا یا ایک کریٹ کو آنے والا تھا یا پھر مسلمانوں کے لیے یہ بیماری خاص تھی یہ میں ہمارے ملک کے ان لوگوں سے جو اسلاموفوبیسٹ ہیں میں ان سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کیا بیماری خالص مسلمانوں کے لیے آئی تھی کیا اس ملک کے اندر क्या ये बीमारी है या फिर ये कोई एक मूव्मेंट है जो हम्मसल्मानों ने एजाद किया हमने देखा है हालिया में कि वैसे तो सोशल मीडिया इससे पूरा बढ़ा हुआ है Islamofobia से मगर जो नेशनल मीडिया वालों ने जो गोदी मीडिया हम जिसको कहते हैं उन्होंने इसको बहुत एक क्रिस्पी अंदाज में एक बिल्कुल एक स्टाइल में इसको पेश किया जैसे कि मैंने दीपक चौरसिया को देख रहा था तो इस तरह की जो चीज़े हैं ये गलती नहीं है ये लोग ये वांटेडली ऐसे वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं ताकि ये वर्ड दोहना इंटाइर इंडिया के अंदर कॉमन हो जाए तो अगर हम अब तबलीगी जमात मैं आपको ये कह रहा हूँ कि I being a Muslim मेरे लिए हर जमात उतनी माइने रखती है जितनी मैं अपनी जमात को पसंद करता हूँ चाहे वो तबलीगी जमात हो या सुन्नी हो या बरेली हो या सलफी हो ये कोई भी जमात हो ये हमारे लिए वही नज़रिया रखती है क्योंकि हम at the end of the day हम मुसलमान है तो जब अगर कोई पर्टिकुलरी जमात को टार्गेट बनाया जाता तो मैंने जिस तरह कहा कि दीपक चोरेस या ने परपसली ये वर्ड इस्तेमाल किया कि तालेबान जमात का वर्ड इस्तेमाल किया क्योंकि इतना बड़ी प्लाटफॉम पे वो बात कर रहा है नाइन पिम का प्राइम शो है उससे तो मिस्टेक नहीं हो सकती क्योंकि ये वांटेटली ये वर्ड को इंटायर इंडिया के अंदर ये पहलाना चाहरा था तो जैसा ही उसने ये वर्ड इस्तेमाल किया फिर फिर शोशल मीडिया के अंदर ये चीज़ लगाई गई कि तबलीगी जमात नहीं है ये तालेबान जमाते जिस तरह तालेबान का मनशा दुनिया के अंदर दहशत पहलाना है वही मनशे के तहट तबलीगी जमात ने इंडिया के अंदर कोरोना वैरस का रास्ता इख्तियार करते हुए इंडिया के अंदर बीमारी फैलाई तो मैं ये बात पहना चाहरूँगा कि हम थोड़ा सा हमारी अखल को इस्तेमाल करें वो लोग इसलामोफोबिया का जो इसलामोफोबिस्ट है मैं उनसे ये कहना चाहरा हूँ कि अगर तबलीगी जमात हो या फिर कोई एक्स वाई जमात हो अगर उनको बीमारी जैसा आपने प्रेजेंटेशन किया कि ये लोग जो है कोरोना जिहाद का वर्ड इस्तेमाल किया तालिबान जमात का इस्तेमाल किया गया तो ये ये लोग जिस तरह तालिबान टेरर फैलाती थी तो इन्होंनों में टेरर फैलाया बिमारी के जरीए तो यह लोग क्या बेखुफ है अपने लोगों को थोड़ी मारेंगे जमाद का जौड था उसके अंदर तो जो है कोई कनीका कपूर नहीं आई थी कोई רजत شर्मा नहीं आया था कोई जो हैना मुह नहीं आया था वहां पर त्बलीगी जमाद के जोड के अंदर वहां तो सारे मुसलमान थे, सारे मुसलमान लोग थे, तो उनका जोड था, तो वो लोग थोड़ी बेखूफ है कि अपने ही लोगों के अंदर बीमारी फैलाएंगे, फिर रही बात, मैं सबसे पहले आप तबलिग जमात का स्ट्रक्चर जान ले, वो किस तरह काम करते हैं वो घर कर वापस आए तक वो उसको पर्टिकुलर्ली फालो करते हैं, और हजरत निदामदीन जो है, दिल्ली के अंदर वो पूरे एंटायर वर्ल्ड का, एंटायर वर्ल्ड का मरकज है, और वो सेंट्रलाइस सिस्टम के तहत वो लोग काम करते हैं, तो बहुत सारी इंटरनेश चाइनीज मुस्लिम थे, तो मैं अब सवाल पूछता हूं हकूमत से, कि जब कोविड नाइंटीन नवंबर के अंदर एंटायर वर्ल्ड के अंदर पॉपुलर हो चुका था, उसके अंदर चाइना के कई सारे वोहान शहर के अंदर कई सारे लोग मर चुके थे, तब हमारे म मिनिस्टर ने या पिर हमारे इंडिया के यूनियन हेल्थ मिनिस्टर ने इसको इगनोर कर दिया, उसको जो है ना बिलकुल इगनोर करते हुए, उसको उन्होंने तैयारी टरंप की तैयारी की, अब सवाल ये भी होता, टरंप की तैयारी के बाद दो लाग पचास जार वो ये बीमारी को लेकर आया उसकी वजह से इंडिया के अंदर बीमारी आई और हम इसको जो है न प्रूव भी कर सकते क्यूंके खाली टरम्प अकेला नहीं आया उसका इतना बड़ा इंटार डिलीकेशन है उसकी बेटी का डिलीकेशन है उसके सेक्यूरिटी गार्ड्स आए पता नहीं कौन कहां पे मतासिर हुआ जबके फेबरवरी में पूरा वर्ल्ड इससे मतासिर हो चुका था और जान बुचकर इनों हमारे प्राइम मिनिस्टर उसकी वावाई हासिल करने के लिए उसको बड़ाई हासिल करने के लिए उन्हो सकता है कि कहीं ना कहीं यूएस से ये बिमारी चाइना से जादा मैं तो कहूंगा कि यूएस से आई ये अब आप वो खुद अपने ट्विट में टरंप कह रहा है कि उनको दो लाग पचास जार से जादा लोग मरने का खशा है तो हम ये बोलते हैं कि पहले आप ये इंडि के अंदर तो ये बिमारी आती नहीं अब जैसे के एक वाटस अप बहुत जादा पॉपुलर मीम चल रहा है जिसके अंदर ये लोग कह रहे हैं कि पासपोर्ट वालों ने बिमारी लाकर रेशन कार्ट वालों को परेशान कर दिया है दरहाखिकत में बहुत सारे इंटरनेश तक पाञ लाक से जादा ट्रावलर है तो आपमनी की कहां स्क्रीनिंग की ठीक है चलो स्क्रीनिंग कर लिया आपने एरपोर्ट के अंदर अमारी इंडिया के अंदर पपुलरõr 67 एर इरपोर्ट है कौन सी एरपोर्ट पर आपने इस क्रीनिंग लगा ये बोली थो अब पहल सो लोगों के अडिन्टिटी चुपाई जा रही ही मगरườ murn 63 तबलीख जमात लोगों के अडिन्टिटी बताई जा रही और बार बार ये तबलीख जमात तबलीख जमात का नाम इस्तेमाल किया जा रहा है तो मैं यह समझता हूं बिलकुल दरहा की खत्में ये एक pre-planned agenda है मुसलमानों को escape good बनाया जा रहा है social media का strongly इस्तेमाल किया जा रहा है मुसलमानों को और particularly तबलिगी जमात नहीं कहूंगा मैं ये मुसलमान entire community को हमको damage करने की जो है ना पूरी planning की जा रही हम मानते हैं थोड़ी नादा नहीं हो सकती है मुसलमानों से अंदर हमर completely blame हमारी community पे लगाना बहुत गलत है तीसरी जो अहम बात है कि हम हमारी फर्ज नमाजों को छोड़ दिये हमने और हमारे यही community के लोग हमारी community के लोग जिस दिन आपने lockdown किया हमारी शबे मेराच थी उस दिन हजारों लाखों की तेदाद में लोग नमाज पढ़ते थे उन्होंने उसकी खुरुबानी दी और आप यह कह रहे हैं कि जो है ना पूरा blame जो हमारी एक particular community पे लगा दे रहे हैं यह बिलकुल गलत है और यह चाहिए कि मैं तो यह सँचता हूँ कि हमारे बड़े बड़े लीडर्स सामने आएं और सब defamation का केस लगाएं उन न्यूस चैनलों पे उन प्रोपगैंडिस्ट पे जिन्होंने हमको target करते वे हमको नुक्सान पहुँचाया हम जानना यह भी चाहते हैं कि आपके सर्वे के हिसाब से हुकूमत करोना वाइरस को फैलने में या फिर फैलने से रोकने में किस हद तक नाकाम हुई है और प्रेजेंट जो हाला थे उसमें क्या हुकूमत हिंद कामियाब हुई है या फिर यह एक प्रोपवर्णडा है जो अपनी नाकामी को मजभ़ब की आड़ में छुपाने के लिए किया जा रहा है तीन चीजे हैं जो हमको जानना बहुत जरूरी है पहली चीज हमारी लिविंग स्टाइल जो है इंडिया की लिविंग स्टाइल जो हैपी लिविंग के जो बारे में कहा जाता है हम लोग 144 पोजिशन पर है जो के वर्स्ट देन पाकिस्तान है यानि हमारी happy life नहीं है medical infrastructure हमारे पास बहुत ज्यादा कमजोर है Italy का जो है number two position बताया जाता है तीसरी जो चीज है कि हमारा जो है GDP वगरा जो हमारी economy है वो बिलकुल worst scenario पे थी ये तीन चीज़े आप पहले इन चीज़ों के बारे में जान ले अचानक से करोना वायरस की बारे में इंडिया के अंदर lockdown कर देंगे तो जो है बिलकुल रुक जाएगा थम जाएगा ये चीज़ सामने लाने की कोशिश की हकुमत मगर उनकी कोई पास कोई planning ने थी ये गवर्मेंट ने अलरेड़ी अपने आपको थाबित कर दिया कि वो बेखुफ़ वाली गवर्मेंट है अहमक इसको चला रहे हैं चाहे वो demonetization हो या फिर article 370 का abrogation हो फिर उसके बाद चन दिन पहले जो NRC NPR जो चला ये सारे जो चीजे हैं ये लोगों ने हशबश में implement की मगर करोना वाइरस का जो काम था इनके पास time दिया गया था नवंबर, डिसमबर, जनवरी, फेबरी, मार्च पांच मेहने थे इन पांच मेहनों के अंदर government चाहती तो करोना वाइरस को रुकाने के लिए एगदामात इस्तेमाल कर सकती थी मगर आपने कहीं पे भी, कहीं पे भी, तिल 22 मैं आपको कहरा हूँ चैलेंज के साथ ये कह सकता हूँ, तिल मार्च 22 तक कहीं पे भी government ने precautionary steps के बारे में ना कोई advertisement क्या ये government जो purely बनी ही है advertisement की बुनियाद पे करती चारने का, बतलाती सववारुपे का, ये government ने कहीं पे भी precautionary step के बारे में कोरोना वाइरस के तालब से कहीं नहीं कहा जब lockdown हुआ, फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा कि 5 बजे हमाएंगे, थाली बजाएंगे वो एक काम जो इन्होंने अपने, अपने official handling से इंडिया के अंदर implement किया अब जब ये बात कर रहे हैं कि तबलीगी जमात के 2000 लोग, 2500 लोग जो है ना एक जगा वहाँ पर छुपे वे थे वर्ड इस्तेमाल किया, तो मैं इनको बतलाना चूँगा कि 22 के दिन lockdown हुआ उस दिन कईयों हजारों लोगों ने गुजरात के अंदर, मध्या प्रदेश के अंदर, यूपी के अंदर, बिहार के अंदर, हजारों की तेदाद में लोगों ने रैली लिकाली थाली बजा लेते हुए, तो क्या वो जोड नहीं था, क्या वो मैंटु मैं कांटक्ट नहीं था, क्या उस वक्त 22 मार्च के दिन, क्या जब थाली मारने से करोना वेदस वाखे में भाग गया, क्या गो करोना गो बोलने से भाग गया करोना, नहीं आखिर क्या कि जो है ना 22 मार्च तक जो है ये लोग ये जो ड्रामा करते रहे और लोग ड्रामे के अंदर फसते गए बावीज मार्च को ड्रामा हुआ फिर अचानक Dot सुऑना यन्होंने बगर ताइम दिये कि बिना कोई ताइम दिये हुए इन्होंने लॉक्डावन कं اللہ کے نبی کی حدیث ہے यह हमारे نبی کی حدیث کو उन्होंने implement करने की कोशिश की मगर फैल हो गए क्योंके नبی کی حدیث implement करने के लिए नबियों के जो followers है उनके जिसी नियत होनी चाहिए उन्होंने वो حدیث को तो adapt कर लिया कि जो लोग जहां पे है वहीं पे रुख जाए मगर कुछ वक्त देना चाहिए था कुछ वक्त किन लोगों के लिए जो immediate travelers है जिनके पास रहने करने का कोई ठीकाना नहीं था उनके लिए कुछ वक्त देना चाहिए था 24 घंटे का टाइम देना चाहिए था ताके लोग अपनी अपनी जगाओं पे safely move हो जाए तो पहला step हो गया fail का फिर हो गया medical infrastructure का या फिर medical जो हमारे पास equipment होते हैं उन लोगों का बराबर शहर दर शहर पहुंचाने का वो system भी ने था तीसरी चीज़ पूरे मैं पूरे इंडिया के अंदर लोगों पे टेस्ट हुआ एक करोड तीस लाग की आबादी है तीन लाग वीस ज़ार लोगों पे टेस्ट हुआ अमरीका के अंदर साथ हजार दोसुचिलर पे टेस्ट हुआ सबसे ज़ादा अगर average में अगर कहीं टेस्ट हुआ तो वो स्पेन में हुआ तो हमारे इंडिया के अंदर कितने लोगों पे टेस्ट हुआ कितने लोगों के अफर अभी जो है ना वो टेस्ट फर्स्ट स्टेज में नेगेटिव आया तो क्या पॉजिटिव आने के चांसर से ऐसी कोई हमारा यूनियन हेल्थ मिनिस्टर ने कहीं पे भी आके एक मीडिया के अंदर आके छोटी सी भी मीडिया के अंदर आकर अपडेट नहीं दी अगर आप देखें के रला के चीफ मिनिस्टर या फिर हमारे तेलंगाना चीफ मिनिस्टर को देखिए every day press conference कर रहे हैं press release कर रहे हैं every three hours में एक news update दे रहे हैं अभी मैं उनके थोड़ी देर पहले tweet देख रहा था वो tweet के अंदर उनके अंदर उनके अंदर नहीं मिंशन किया कि जो भी doctors के फर मारें गे या फिर पूलिस वालों के फर minister ने जो budget release किया जो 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 एकदमात इस्तेमाल कर रहे हैं वो खाबिल सताइश है मुलक के अंदर आप एक परसंट भी आप जो है central government से कोई उमीद मत लगाएए कि वो लोग कुछ जो है ना safely measures इस्तेमाल कर रहे हैं यही वज़ा थी जब वो लोग फेल हो गए तो उन्होंने मुसलमानों को scapegoat बनाया और मीडिया तो उनके हाथ में है नेशनल मीडिया फिर उनके जो है ना चटर बटर करने वाले उनके चापलूस जिनको हम भक्त कहते हैं वो तो available है 24-7 उन्होंने यह ड्रामे को बिलकुल एक next level पर जाके लेके गए फिर तीसरी जो चीज़े हमारे पास भी एक कैंसर है निजाम अबाद के अंदर नाम लेंगे तो फिर परिशानी हो जाएंगी तो वो कैंसर ने भी अपने सारे ताखत इस्तेमाल करकर जो है ना पर्टिकुलर्ली एक जमात को टार्गेट करते हुए फिर एक कम्यूनिटी को टार्गेट करते हुए उन्होंने अपना काम को अंजाम दिया आपने मदद की तो ये जो एक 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 इंडिया के अंदर हिंदो मुसल्मान सी किसाई की जो यूनिटी बंती नजर आ रही थी वो बीजे भी बरदाश नहीं कर सक रही थी वो जो फैक्ट देख रहा था कि आपने कई मरतबा कई सारे वीडियो देखे होंगे जहां पर हिंदू फैमिलिस मुसल्मानों के पास खाना लेके जा रहे थे मुसल्मान के बच्चे टूपी बगरा लगा कर हिंदू के फैमिलिस को राशन पहुंचा रहे थे यह चीज बीजे भी बरदाश नहीं कर सकती है उनको डाइजेस्ट नहीं होती है चीज़ तो उन्होंने यह कुक अप की स्टोरी बिल्कुल एक फ्रैक्शन आफ सेकंड के अंदर सीन ड्रामा सेट किया मैं इंकार नहीं कर रहा हूँ देखे अगर कोई आदमी इंफेक्टेट है चाहे वो राजेश हो चाहे वो सनावला हो या फिर कोई जिशान हो तो यह या फिर जो है ना कोई हरमिंदर सिंग हो या फिर जोसेफ हो कोई भी इंफेक्टेट हो सकता भई इसमें जरूरी नहीं ह ना तो अब फाइनली ये बात क्या हो गई हाँ पे एक जगा पे आके एक सेट हो गया कि अब जतने मेजर जतने लोग लिकल रहे हैं वो एक पर्टिकुलरी कम्यूनिटी से लिकल रहे हैं तो वो लोग चाह रहे थे कि मुसल्मानों को सेगरिगेट कर दिया जाए मुसल्मानों को हटा दिया जाए मुसल्मानों को बिल्कुल दूर कर दिया जाए लोग खरीब कर रहे थे क्योंकि मुसल्मानों ने कोरोना वाइरस के बाद अपने दिल खोले मुसल्मानों ने अपना माल खोल दिया मुसलमानों ने हमने देखा कि जो है ना चीफ मिनिस्टर रिलिफ फंड के अंदर कोहनूर के मैनेजिंग डिरेक्टर वहाँ पर पहुँचकर एक मोटी रखम अदा करते और बहुत सारे ऐसे लोग है जहां पे उन्होंने कली हमने देखा कि एक बच्ची थी जो अपने दो छो चोड़े गले लेकर आकर जो है ना पांच हजार एक सो रुपे लाकर डोनेशन दी तो यह चीजें जो है ना एक एक इंस्पारिंग लेवल पर लेकर चले गए थी कि लोग जो है मुसलमानों के तालों से एक अच्छा सा ओपीनियन बनाना शुरू कर दिये थे मूलक के मिटने और उन्होंने क्या किया बिल्कुल हिट ऑन दा बूल साइज इसे कहते हैं उन्होंने उस पर टार्गेट किया बिल्कुल वो चीज लग गई जो लोग यह नहीं सोच रहे थे वो लामहला वो मानने लगे मैं उनसे मेरी बात अगर मेरे गयर मुसलिम भाई अगर सुन अबिभी सुला सो लोग गहर मुसल्मान है अभी विछ सोला सो लोग गहर मुसल्मान रहे तो इसमें बात मुसल्मान हैं जो इसके लिएए ह深ी चैनल में आई इन्डिया के लोगों है विल्कुल आगई है बिमारी जो इनसा प्रो सुन के टर्Re quest कर रही वो तो समझ लीजे उ इंडिया के अंदर भी पर्टिकुलर्ली नॉर्ट इंडिया बलकर नहीं है सौथ इंडिया है अब आप देख ले मैं एक बात अच्छी यादा कि मैं हमारे जिशान भी से बोलना चाहूंगा कि केरला के अंदर जब जितने सारे लोग एफेक्टेड हुए थे उनका जहनों जमाद का तो फैक्टर उठा भी नहीं है और एक बात आपको बतला दू केरला बेसिकली तबलीग जमाद जमाद डॉमिनेटेड एरिया नहीं है वहाँ पे तबलीग जमाद के लोग ज्यादा पाहे नहीं चाहते तो सवाली पैदा ने उड़ता कि तबलीग जमाद ने वहा तो सेकंड मोस्ट पॉपिलर जगा जो है हमारे विस्ट बेंगाल की है विस्ट बेंगाल में आपको पेशन्ट नहीं पाये जा रहे और जो फस्ट जो पेशन्ट का जिसका डेथ हुआ वो हिंदू था तो क्या हम बीमारी को मसभब से जोड़ना क्यों चा रहे अरे भाई ज जोड़ना है तो आप भुकमारी से जोड़े भुकमारी से जोड़े हम आपको कहते हैं कि मुसल्मान सबसे जादा बीपियल फैमली में पाया जा रहा है मुसल्मान सबसे जादा गरीब है मुसल्मान भुकमारी से मर रहा है जोड़ना है मारे को डेटा ही अगर हमारा लिकान हमारी गरीबी का डेटा方 लिका लो ओपता। हमारी भीकमारी का डेटा ele immediate का डेटा लिका लो こि यू हमारी बीमारी का डेटा लिका लने पे तुलिए होए वाप लो गुए sì दो में उन जो जिनको जो है ना इस्लामरा से नफुरत है या उन तक ये बात मैं पहचाना चाहरा हूँ कि जो है ना थोड़ा सॉफ्ट कॉर्नर अख्तियार करें और रियालिटी के उपर गोर करें ना के शोशल मीडिया पे फैलाई जाने वोले चीज़ों पे करें मैं हमारे जिशान में का शुक्र गुजार हूँ कि उन्हों ने मुझे अपने ख्यालाद पेश करने का मौखा दिया असलाम आलेकों नाजरीन यूट आइकान सनाव अल्ला साथ ने पूरे वाज़ तोर पर अपने आनिलाइसिस के साथ ये बात वाज़ तोर पर थाबित की कि जो वाइरिस है वाइरिस को मुसल्मान बनाने के उसे इसलाम खुबल कराने के पूरी कोशिश की जा रही है वे इस वक्त और जो जंग हिंदुस्तान के अवाम बाहिसियते हिंदुस्तानी ना के हिंदु मुसल्मान के तौर पर लड़ाई जारी थी उसको फिर से मजब का रंग दिया जाने की कोशिश की जा रही है जिसमें कुछ हद तक ऐसे जहिन के लोग इसको कामियाब बना चुके हैं जिसके वज़े से एक बड़े ही तपखे में काफी नाराज़गी पाई जा रही है बरेली राई बरेली जहां पर एहल सुनत अल्यमाद का मरकज हैं वहां से मौला तुखिर रजा सब ये सदा देते हैं कि मुसल्मानों ने काफी खुर्बानिया दी हैं मुलकी आजादी के लिए यहां तक के जब करोना वाइरस के खिलाफ में हमारे वजीर आजम वजीर आला दोनों ने भी ऐलान किया तो हमारे मुसल्मानों ने शब मेराज और जुमा की तक नमाजें हिंदुस्तान की तारीख में या फिर इसलाम की तारीख में काफी सिया दिन गुजरा कि नमाजें खता हो रही हैं, मुसल्मानों ने जमातें छोड़ दी हैं, बाजमाद नमाज अदा करना छोड़ दी हैं, इससे जदा हमारे खुर्बानी को हम किस तरह से साबित करें, ये सवाल किया है, और कहा कि एक जमाद पे इस तरह से इलजाम लगाना, काफी गलत बात है, वाजर है कि जो कहा जा रहा है कि 13 से 15 तारिख तक जो इस्तेमा अटेंड करें हैं, वो लोगों में इंफेक्शन पाया गया, और सिर्फ पर्टिकुलर एक जमाद को अगर ऐसा कहा जा रहा है कि इस जमाद की वजह से हिंदुस्तान में इंफेक्शन हुआ, ये बात अगर हो मतलब जिस तरह से इसे कहा जा गया कि होती तो ये मान लिया जाता लेकिन जिस तरह से सोशल मीडिया वो दिगर मीडिया पर या फिर दिगर सियासी खायदीन की जानिब से जो कमेंट्स के जा रहे हैं वो नाकाबले बरदाश होते जा रहे हैं जिसकी वजह से ये पूरा मामला एक नया रंग लेता जा रहा है और ये हालात क्या हुकुमत अपनी नाकामी छुपाने के लिए कर रही है या फिर मीडिया कोई संसेशन खबर ना मिलने के वज़े से इस तरह के हालात बना रहे है चाहे कुछ भी हो इसमें बर्ख गिरी तो सिफ मुसल्मानों पर कैमराबन इम्राइन के साथ मैं दिशान रजवी रोशने टीवी निजाम बात के लिए आदाब नाजरीन जो मुलक में सबसे बड़ा जो मसला चाहरा है जो सबसे बड़ी निउस चाहरा है करोना वाइरोस को फैलाने में तब्लिवी जमात का किरदार या फिर आलमी जो इस्सेमा हुआ देहली मरकस पर तब्लिवी जमात के वो उसकी वज़े से करोना वाइरोस हिंदुस्तान में फैला तो इन वाखियाद पर हमाई साथ गुफटगू के लिए निजामाबाद के सीनियर साहफी जो गुष्टा अठरा साल से अपनी साहफती खिद्मात अंजाम दे रहे हैं जनाब अन्वर खान साथ मौजूद है जो वक्त के हर पेज़िदा मसले पर अपनी दूर अंदेशी वो अपनी चिल की तरह निगार रखते हैं उनसे हम बात करते हुए अवाम को अपनी हद तक वाकिफियत कराने के कोशिश करते हैं कि आज जो मुल्क के हाला थे वो किस तरह से हैं और यह जो मसला बता जा रहा है उसकी हकिक्षट क्या है असलाँ आलेक्षट के जरीए मुझसे राप्ता पैदा किया गया है कि करोना वारेस को मुल्क भारत में फैलाने में तबलिग इस्तिमा का जो मरकजी इजलास था उसकी वज़े से पेचिदा मसला हो गया और वारेस फैर गया मैं इसकी मज़मत करता हूँ कि सारे मुल्क में तबलिग इस्तिमात की वज़े से ही करोना वालस फैला है महीं नहीं बलके हिंदुस्तान के सेकुलर हिंदु भाई भी सोशल मीडिया पर कई एक ऐसे दलायल पेश कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि लागड़न का जो एलान किया गया था वो तकरीबन वननीस तारिख को किया गया और बावीस तारिख को सारे भारत में करफी हुआ लेकिं दिल्ली में जो तबलिग जमात के यकाबिरीन उल्मा या उसके जहतकार शरीक हुए वो तेरा तारिख से ही शुरू हो गए थे और ये बात है कि तकरीबन पचास साल से मरकज निजाम वद्दिन में तबलिग जमात के दाई हमेशा जमा होते रहते हैं और दो तिन हजार की तादाद वहां पर मौजूद होती है और ये तादाद को हटाने के लिए एसेचो निजाम वद्दिन मरकज के उन्हें तबलिग जमात के दिमेशारान से मीट की थी और उस मीट का जोसरों ने मौसर जवाब देते हुए वहां पर एसेचों से एक दर्खाश दी थी और कहा था कि कुछ लोग जो मुखामी थे चले गए हैं लेकिन उसमें से कुछ तादाद मरकज में जमा हो गई है एसेचों से उन्होंने अपिल की थी कि उनको सरकारी जो सपास जारी करते हुए यहां से रवाना किया जाए लेकिन शाहिद दिल्ली की पॉलिस देगर मसाल में मसरुफ थी और उनकी जपील पर तबज़ नहीं दी उसकी वज़े से वो नहीं निकल सके तो अमदन वहाँ पर करोना विरस को फैलाने के लिए वो जमा हुए ऐसी बात नहीं है बलके मुलकी बहतरी के लिए दोलिया दुआ करने के लिए और अल्ला से तालुक को अपने मजबूत करने के लिए वो लोग महाँ पर जमा हुए थे और वो हमेशा ज़ए जमा होते है लागडन का जो एलान किया गया है सिर्फ 6-8 गंटे पहले किया गया 6-8 गंटे पहले वहाँ से जो लोग भी थे दो-तिन हजार कैसे निकल सकते थे जबके बहुतली प्रियासतों के थे वहीं नहीं बलके बिहार की सरथ पर भी लाग़ लोग जमा हो गए और हम देखते हैं कि इसी दोरान हम देखते हैं कि कांग्रेश की हुकमत को गिरा कर बीजेपी ने अपनी हुकमत बनाई वहाँ पर भी सेक्ड़ों की तदाद में लोग वे योगियाती दिन नाथ भी जो बाबरी मज़िद के मकाम पर पहुँचे और वहाँ पर भी कईलों को लग गए उसी दिन हम देखते हैं कि ये सोशल मिड़ा में भी बात आ रही है कि तकरीबं 30,000 लोग तिरपती की मंदिर में वहाँ के भकत जो सो अपने भगवान की दीदार करने के लिए गए थे तो मुल्क में 2-3,000 अबलेगी जमाएत के लोग जमा होने से करोना वारस फैला जो बात कर रहे हैं कि मैं सक्ती से मदमत करता हूँ और मैंने जो मिसालें दी है मुल्क के कई मुखामत पर लाकों लोग ऐसे जमा थे जो अपनी अपनी रियास्तों को जा रहे थे मारस्टा से मारस्टा से निकलने के लिए कई लोग बाहर निकलने के लिए लागों की ताधा में जमा हो गए और आज भी ये सलसला जा रही है कई लोग पैदल मसाभा मत तरह करते हैं अपने अपने घरों को जाना चाह रहे कही जाएंचे के हजारों लोग जमा हो रहे खुद हम ये देखते हैं कि बाविस तारिख को जो डाक्टरों की हिम्मद अब ज़े के लिए थाली और ताली बजाओ जो प्रोगाम किया गया वो थाली और ताली बजाओ प्रोगाम लोग घरों के उपर से करें लेकिन बात में सड़कों पर जमा हो गए हजारों की तादाद में जमा हो गए उससे करो बनाए चोड़ दर्वादे से उससे करोना नहीं पहला और ये इसलाम मुसल्मानों को दिया जा रहा है कि तबलिग जमाद की वेसे मुलक में करोना वारस पहला है उन्होंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की वहां से जाने के लिए लेकिन वो जाने के लिए हुकमत की तरफ स कोई बंदोबस नहीं किया गया था जिसकी वज़े से वो लोग मुक्तलिफ मिल्क की अपने इपनी रयासतों को पहुँचे इसमें शक नहीं कि अल्ला की मर्दी से उसमें से कुछ लोग अल्ला को प्यार हो गए करोना वारिस का उपर को वारिस हुआ तो इसके माने यह नहीं होते कि वही जो है इसके दिम्हेदार है मैं यह सवाल करता हूँ जो यहां की जो गोदी मीडिया है क्या इटली में करोना वारिस तबले की जमाद की वेसे फैला क्या अमरिका में करोना वारिस जो तबले की जमाद की जमाद की वेसे फैला क्या बंबाई में करोना विरस तबली जमाइट की वेज़ पहला क्या मुलके मुख्तली मुमालिक में जो तकरीबन दोसो चिल्लर मुमालिक में करोना विरस की वबा पहली क्या उसके जिमादार भी तबली जमाइट के लोगे बाई खुदा के लिए करोना वेरस सारे मुलक के लिए संगिन खत्रा है इसको सारी भारती मुसलिम, हिंदो, मुसलिम, सिक्व, विसाई मिलकर इसकी जुसु जुज़ज़द करना है इसको रोकना है और इंशालला इस भारत के तमाम खौमें यहां के डाक्टर यहां की जोसों इंतिजामियां मिलकर इस करोना वायरस का मुखाबला करेंगे और यह करोना वायरस खत्म हो जाएगा लेकिन यह बहुत बाओ आपस में पायदा मस करो मेरे यह खायश है हम आप से यह भी जाना चाहेंगे के जहां पर 9 डिसमबर 2019 से ही करोना वायरस का खत्रा चल रहा था पुरी दुनिया पर और हिंदुस्तान और चाइना के दर्मियान ज़्यादा फासला भी नहीं है उसके बावजूद भी बैरून मुमालिक वो चाइना से आमद और रफ्त हिंदुस्तान को जारी रही खुद डिसमबर 2022 मार्श तक भी सिलसला जारी रहा क्या इस वज़े से करोना हिंदुस्तान में आया या फिर तबलिख और सिफ तबलिख इस्तिमा की वज़े से आया दुनों में क्या वज़ुहाद है क्या हुकूमत इस इस्तिमा को ही क्यों टार्गेट कर रही देखिए सब जहां तक जो सो बेरुन मुमालिक से लोग हिंदुस्तान में आना का तालुख है बेरुन मुमालिक से हिंदुस्तान में आने के लिए विज़ा देने वाले भी हुकूमत इस है और ये हकूमत की जिम्मधारी थी कि विजा देया जाए या ना देया जाए और हम ये देखते हैं कि 13 तारीख, 15 तारीख, 8 तारीख के अलग अलग नोटिफिकेशन से जिसके अंदर 13 तारीख और 15 तारीख के बता गया कि करोना वरेस से पाक है दिली और हेल्थ केर का सिस्टम का कोई खत्रा नहीं है, लेकिन बाइन आने वाले दिलों में खत्रे को जोसों एलान किया गया और बाविस तारीख को भारत करफियो का एलान किया गया तो जब आप विजा का जो सिस्टम था आप रखे लखनों की जो गलोकार है वो आई करोना विरस उसको हुआ लखनों में दाखिल हुई करिना और इसको विजा दिया अब इसके कौन जिम्मेदार है और ऐसे चीज़ों को छोड़ दे के महस तबलिग जमात को निशाना बनाना ये दरसल एक मखसूस असबियत परस्ती और फिखा परस्ती और फाशिजम के नजरियात के हामिल जो सो नेशनल मेडिया उलों का के काम है जबके शोशल मेडिया पे कई ऐसे डलायल सामने आ रहे हैं जिससे ये बात बताई जा रही है कि मुलक में इस वक्त कई बड़ी बड लोग थे ताली बजाओ ठाली बजाओ प्रोगाम में सारे मुलक में अगर उसकी तादाद को जड़ा जाए तो लाकों लोग जमा हो गए ना सिर्फ घर की मंजिलों पे से ताली बजाए बलके गिरोडों में सडख पे सेगड़ों की तादाद में आ गए अगर उन सेगड़ मेडिया पर ऐसे मासुम बच्चे भी आकर नेशनल मेडिया को जो सो दलाल के साथ बात कर रहें कि भाई तुमकू जो सो अकल मारे कही है percentage तुमकू अक्खल मारे क्या तुम जो जो सो ये बोर रहे को दिम्मेदार बना रह रहे यह लोगh जमा हुए और ये कि कहीए अगर दियूसरे मख़भी मुखाम पे land में जमा हो तो बतरे बता जा रहा है कि फyeong गे है और मरकथ जू जमावे हैं उनको जो सो एक अलग लग नाम दिया जा रहा है जैसे कि छुपे हुए है छुपे हुए कि होए भाई उन्हों तो यसे 유जो से अपील करे थे कि पॉलीस मेरे हाथ में नहीं है क्योंके मर्कज के तहट जोसो रुयासत है आपके हाथ में पॉलीस नहीं है तो आपने जो है आज जो है तबलिग जमात के अमीर को जोसो मत तब उनके ओपर मख़वा दर्चकर ने कहा आड़र दे दिया जब यही जोसो काम गोली मारुसारों को जब बीजी बेक लेटर ने कहा तो जब आपने जोसो कोई आड़र ने दिया और कहा कि पॉलीस हाथ में नहीं है अब आप उने कैसे आड़र दिया आपका भी दोरुकापन अवाम के सामने आ गया है आप बराबर जो भी मुझरी में उनको उसकी जिमेदारी की और खानू किये मारे हो गए हालत से मजबूर हो गए वो लोग मुझे निकल नहीं से क्यों तो ट्रेनर वगरा सूब बंद हो इथी कोई जो सवारियां जारी नहीं थी तो निकलेंगे कैसा इसमेशर को निकल गए और उनका जो प्रोगाम होता है दो दिन पहले तीन पहले तैय करह सो न नहीं सकी और चिरव अब लेगी जमाच नहीं बलके मुलक में जतनी पी रियासतों में दूसरी रियासतों के लोग छुपे हुए हैं या फशे वे हैं उनको हकोमत निकान ले के लिए कोई कोशचित नहीं की हैं और करूँ नहीं क्योंकि ये चीज और आगे ना बढ़ जाए लेकिन उसकी सदा एक मखसूस तफके को देना करोना वरेस को मजब से जोड़ना ये इन्तियाई संगिन मसला है हमें जो सो ऐसे हालत में तो जबके मुलक इस वबाई बिमारी का शिगार होते जा रहा है उपर वाला जिंदा है तम